फिलहाल हालत बहुत खराब है और अतना खराब है कि बोला भी नहीं जा सकता है जो कॉंग्रेज है उन्होंने प्रूफ कर दिया कि दुनिया में कही भी मुसल्मानों का तक्लिव होगा तो हम है लेकिन हिंडू का तक्लिव है हम नहीं है हम खाली हिंडू का बीच में हिंडू को जातिव में तोड़ने का काम ही हमारा मक्षद है बाकी और हमारा कुछ लक्स नहीं है उहां का जो स्तीती है काफी शिंटनिया है लेकिन हमारा अतना ही विश्वाज है कि प्रधान मंत्री जी जरूर बंगलाडेश का सरकार का साथ या जो भी डिप्लोमेटिक साइनल्स है उसमें काम करेगा और धीरे धीरे स्तीती सुढ़ेगा लेकिन फिलहाल हालत बहुत खराब है और अतना खराब है कि बोला भी नहीं जा सकता है प्रामुल गांधी अलसंखक की बात तो करते हैं लेकि हिंदू सब्ध का यूज नहीं करते हैं जल्कि अलसंखक है हिंदू बंगलाडेश माइश देखिए जो कॉंग्रेश है आप देखिए प्रियंका गांधी और कॉंग्रेश फैब जो परिवार है उन्होंने गाजा के लिए कितना बार तुईट किया है लास्ट दो तिन महीना में आप देखे गाजा के लिए टूइट करना गाजा का अलप संख को के लिए धरना पदर्शन करना अब पूरा तमाम जो कॉंग्रेस और उनका इको सिस्टेम को देखिए कि गाजा के लिए कितना हंगामा किया हाला कि गाजा में जो हुआ था वो टेरोरिस्ट एक्टिविटी था और जो भी हो रहा है ये एंटी टेरोरिस्ट करवार हो रहा है लेकिन बांगलादेश का हिंडू के लिए ये कॉंग्रेस लोग कितना बार टूइट किया कितना बार धरना पदर्शन किया आज जो कॉंग्रेज है उन्होंने प्रूफ कर दिया कि दुनिया में कही भी मुसल्मानों का तक्लिव होगा तो हम है लेकिन हिंडू का तक्लिव है हम नहीं हैं हम खाली हिंडू का बीच में हिंडू को जातिव में तोड़ने का काम ही हमारा मक्षद है बाकी और हमारा कुछ लक्स नहीं है हिंडू अगर मर भी जाए गाजा के लिए मैं पसीज बार तुईट करूँगा लेकिन बांगलाडेश का हिंडू के लिए एक बार भी में रोने का काम नहीं करूंगा एही कॉंग्रेश है क्या बताता है क्या बता ना है आप भी खुद अगर मैं पता नहीं अगर आप हिंडू है तो आप भी समझ लीजिए ये पीरा कैसा है देखिए अभी भारत सरकार ने ये इजाज़त नहीं दिया है कि आप बोर्डर में किसी को लीजिए किसलिए तब समझ सा समाधान नहीं होगा आप तो एक रो डो कर लोगों को ले नहीं सकते हो समाधान उसी में है कि हमें पूरा डिप्लोमेटिक सैनल से काम करते हुए बंगलाडेश में ही उनको सिक्रोती देने का काम करे और इस विशाई में भारत सरकार जो बैवस्ता लेगे स्टेट गौर्मेन उनको ही फॉलो करेगा हमारा कुछ अपना बैवस्ता उसमें नहीं होगा तेके मैंने ये दिखाया बंगलाडेश में 51 और 2024 ये जो तमाम समय हुआ उसमें बंगलाडेश में हिंडू का सेंखा 33 परसेंट से घट के आथ प्रतिशद हुआ लेकिन लोग बोलते हैं कि बंगलाडेश में हिंडू कम हुआ है अगर ओही आखरा आप बैंगल असम और जारखान में डाल देते हो हमारा इहां में भी ओही परसेंटेज में हिंडू घाता है हिंडू का संखा घाता है तो मैंने असाम और बंगलादेश का comparison दिया, एकी समय में बंगलादेश में 13% हिंडू घाता है और असाम में 9% हिंडू घाते हैं, मतलब देश में जो demographic shift है, demographic का परिवर्टन है, वो कैसे एक भोगोल में कि ये बंगलादेश ये इसलिए उहा हुआ है, इंडिया में नहीं है, बंगलादेश से साटे हुए, हर जगा में ये हिंडू shift हो रहा है, हिंडू का संखा कम होते जा रहा है